नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Ajay Choudhary, आज आपके सामने फिर से एक नए वीडियो के साथ। देखिए, आज का जो हमारा वीडियो है ये स्पेशली second grade के विद्यार्थियों के लिए है, जिनका 26 अप्रैल और 1 मई को Gk का पेपर है। सेकंड पेपर उनका भी नहीं है, उसमें गैप है, उसकी डेट पोस्टपोन हो चुकी है, वो जून के आसपास बताया जा रहा है। तो अभी आपके लिए महत्वपूर्ण है Gk का जो पेपर है 26 तारीख और 1 मई को, उसके लिए। देखिए, हर स्टूडेंट एग्ज़ाम डेट से पहले बहुत मेहनत करता है, लेकिन कई बार एग्ज़ाम के अंदर उन दो घंटे के दौरान वो उतना अच्छा नहीं कर पाता जितनी उसको अपेक्षा होती है। जितनी मेहनत करता है उतना फल उसको नहीं मिल पाता उस एग्ज़ाम के दौरान। तो देखिए, कई फैक्ट होते हैं जो काम करते हैं, उनकी वजह से अच्छी तैयारी होते हुए भी कई बार आपको नुकसान उठाना पड़ता है। तो जो साथी लगातार एग्ज़ाम दे रहे हैं, जिनको अनुभव है, वो भी इसे देख सकते हैं। और जो युवा हैं, जो पहली बार एग्ज़ाम दे रहे हैं, वो इस वीडियो को ज़रूर देखें। देखिए, ये जो वीडियो है ये आपको Exam hall के अंदर अपने आप को कैसे रखना है इस चीज़ के बारे में आपको बताएगा, और उन दो घंटे में आपको कैसे सोल्व करना है पेपर को। देखिए, आप कोई भी, जैसे मान लीजिए युद्ध भी करने पहले योद्धा जाते थे तो वो युद्ध के लिए एक रणनीति बनाते थे, लेकिन रणनीति तभी कारगर होती थी जब उनके तरकश में तीर होते थे। यानी उन्होंने युद्ध का अभ्यास कर रखा है, वो युद्ध करना जानते हैं। अब युद्ध के मैदान में कौन सी रणनीति बनानी है जिसके द्वारा वो विजय प्राप्त कर सकें। उसी प्रकार से जिन्होंने पहले स्टडी की है उनके लिए ये काफ़ी फ़ायदेमंद रहेगा। <clears throat> देखिए, वैसे आप सभी को पता है कि आपका सिलेबस क्या है फर्स्ट पेपर का, लेकिन फिर भी मैं एक बार आपके सामने बता देता हूँ कि आपको दो घंटे मिलेंगे एग्ज़ाम के लिए। सौ क्वेश्चन आएंगे आपके सामने, हर क्वेश्चन दो नंबर का होगा, टोटल टू हंड्रेड marks का आपका एग्ज़ाम होगा और इसमें नेगेटिव मार्किंग है, तो इस चीज़ का आपको ध्यान में रखना है। देखिए, आपका सिलेबस वैसे तो देखिए वैसे तो जो आपका सिलेबस है आप सभी जानते हैं, लेकिन फिर भी मैं आपके इसके बारे में एक बार जिक्र करता हूँ यहाँ। देखिए, राजस्थान हिस्ट्री, आर्ट, कल्चर और ज्योग्राफी से रिलेटेड, सिर्फ राजस्थान से रिलेटेड जो है वो चालीस क्वेश्चन आएंगे, यानी अस्सी marks का ये टॉपिक हो गया।
राजस्थान के करंट अफेयर, ये 20 marks के आएँगे, 10 क्वेश्चन आएँगे इसके। वर्ल्ड एंड इंडिया Gk, इसके भी 30 क्वेश्चन आएँगे, 60 नंबर का है ये। और एजुकेशनल साइकोलॉजी, इसके भी 20 क्वेश्चन आएँगे। तो वैसे देखा जाए तो सभी जो टॉपिक हैं वो बहुत महत्वपूर्ण है। और 40 क्वेश्चन और वर्ल्ड और इंडियन Gk 70 क्वेश्चन जो है 70% तो सिर्फ इन दो का ही पार्ट है। और अब देखिए राजस्थान हिस्ट्री और आर्ट कल्चर से रिलेटेड जो वीडियो है जियोग्राफी के, ये मैंने काफ़ी वीडियो पोस्ट किए हैं आपके second grade के सिलेबस के अकॉर्डिंग। और मेरे टोटल वीडियो में से अभी तक 70% भी अगर कोई वीडियो है तो वो लगभग आपके इस पहले टॉपिक में से ही है। अच्छा, उसके बाद में हम बात करते हैं करंट अफेयर्स की। देखिए, आपके पास जो भी मैटर हो उसमें से या कोई भी छः मंथ से आठ दस मंथ पुरानी जो भी एक कोई भी मार्केट से आप गाइड ला सकते हैं, पतली सी, ज़्यादा डिटेल में जाने की आवश्यकता नहीं है। इसमें खेल से संबंधित किसी को कोई अवार्ड मिला हो, सरकार की कोई नई योजना हो, ये तीन चार टॉपिक होते हैं। एक ऊर्जा से संबंधित, करंट में ऊर्जा से रिलेटेड क्वेश्चन जो है वो बहुत ज़्यादा आते हैं, इसको भी आप थोड़ा ध्यान में रखिएगा। सरकार की कोई नई ऊर्जा से संबंधित कोई नीतियाँ हो तो इसको ध्यान में रखिए। वैसे देखिए, इन सभी टॉपिकों को आपने जितना पढ़ा है उतना पढ़ लिया है, अब उसमें कुछ नया पढ़ने की आपको आवश्यकता नहीं है। नया पढ़ेंगे तो फिर उसमें आपका ही लॉस है। ये एग्ज़ाम से जस्ट दो तीन दिन पहले की बातें होती हैं। अच्छा, एग्ज़ाम से पहले वैसे कहा जाता है कि आपको कुछ नहीं पढ़ना चाहिए और बिल्कुल नहीं पढ़ना चाहिए, लेकिन एक चीज़ है जो इसके बारे में आपको ज़रूर कहना चाहता हूँ कि जो करंट अफेयर्स हैं ये वैसे देखा जाए तो सबसे आसान होता है, लगता मुश्किल है लेकिन ये सबसे आसान होता है। एग्ज़ाम में जाने से पहले आप चाहें तो एक दिन पहले जो करंट अफेयर हैं उन सभी को अपनी आँखों से ज़रूर निकालें। आपको ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, आपने पहले पढ़ रखा है, लेकिन करंट अफेयर को ज़रूर ध्यान से देखें। ये आपके दस में से कम से कम छः सात क्वेश्चन आराम से सही करवा देगा। अब देखिए, ये आपका सिलेबस है। अब हम आते हैं हमारे नेक्स्ट पॉइंट पे। देखिए, मैंने आपकी एग्ज़ाम में क्या रणनीति होनी चाहिए उसे दो भागों में डिवाइड किया है कि एग्ज़ाम के अंदर उन दो घंटे के दौरान आपको क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। देखिए, सबसे पहला तो आपका आता है टाइम मैनेजमेंट। आपके पास दो आवर हैं, दो घंटे हैं और दो घंटे सौ क्वेश्चन के हिसाब से कोई कम नहीं है। ये कोई मैथ रीजनिंग का या उनका पेपर नहीं है कि आपको फास्ट करना ही पड़ेगा। दो घंटे पर्याप्त होते हैं एक Gk के पेपर को करने के लिए, तो उसकी आपके सामने प्रॉब्लम आएगी नहीं। अब देखिए, सबसे पहले जाते ही अगर स्टूडेंट इसको तीन राउंड के अंदर करना ज़्यादा सही रहता है, कैसे करेंगे आप? सबसे पहले आपको शुरू से लास्ट तक टोटल सौ क्वेश्चनों को एक बार पढ़ जाना है। क्या करना है आपको? पहले राउंड में आपको पहले क्वेश्चन से लेकर और लास्ट क्वेश्चन तक टोटल पढ़ जाना है। उसमें से जो देखते ही आपको आंसर क्लिक हो कि हाँ इसका हंड्रेड परसेंट यही है, उन पर आपको टिक मार्क करते जाना है। और देखिए फर्स्ट राउंड में 35 से 40 क्वेश्चन आप कर लेंगे। अगर आपने पढ़ाई की है पहले, आप 35 से 40 क्वेश्चन फर्स्ट राउंड में कर जाते हैं। अगर इतने क्वेश्चन आप सही करते हैं फर्स्ट राउंड में वन क्लिक देखते ही, तो मान के चलिए आप बिल्कुल सही डायरेक्शन में जा रहे हैं। और फर्स्ट राउंड में इतने ही क्वेश्चन सही होते हैं, फर्स्ट राउंड में इतने ही क्वेश्चन सही होते हैं, उसके लिए कोई चिंता करने की आवश्यकता नहीं है। फिर हम बात करते हैं सेकंड राउंड की। इसके अंदर जिन ऑप्शन में आपको लगता है कि इन दोनों में से कोई एक ऑप्शन सही है, उनको गहराई से सोचिए, चिंतन मनन कीजिए, याद कीजिए जो आपने पढ़ा है, और उन दोनों में से एक को आप अटेंड करेंगे तो आप लगभग 15 से 20 क्वेश्चन आप और सही कर जाएंगे। इसमें से कितने? 15 से 20 क्वेश्चन आप इसमें और सही कर जाएंगे जब दो में से कोई एक ऑप्शन आपको करना हो। आप जानते हैं कि या तो ए सही है या बी सही है, इन दोनों में से कोई एक सही है, तो उनको गहराई से सोचेंगे, थोड़ी देर सोचने के बाद में वो आपके क्लिक हो जाएगा। पचास से पचपन, पचास पचपन साठ क्वेश्चन के करीब आप इसमें कर देते हैं सही। अब देखिए, कुछ लोगों में नेगेटिव मार्किंग का इतना खतरनाक खौफ होता है कि वो डाउटफुल में से दोनों में से कोई एक होगा वो क्वेश्चन भी नहीं करते हैं, जिसकी वजह से सिर्फ उनके 45-50 तक ही अटेंड करते हैं वो। और ये जब फिर बाहर आते हैं तो इसमें से माइनस और होते हैं और आंकड़ा 35 से 40 परसेंट रह जाता है, जिसमें सिलेक्शन नहीं होता। तो आपको कम से कम पचपन साठ क्वेश्चन तो आपके सही हो गए फर्स्ट राउंड में, सेकंड राउंड में। अब थर्ड राउंड के अंदर देखिएगा कि आपको कुछ अंदाज़ लगाने होंगे। जैसे मान लीजिए, क्या आप, आपको लगता है कि हाँ ये हो सकता है, मान लीजिए संभावना हो, आपको कुछ कुछ संभावना हो कि ये क्वेश्चन, इसका आंसर ये सही हो सकता है, तो आप चाहें तो 10 से 15 क्वेश्चन आराम से उसमें कर सकते हैं, क्योंकि तीन नेगेटिव क्वेश्चन पे एक सही क्वेश्चन गलत होगा। अगर मान लीजिए आपके 15 क्वेश्चन गलत होते हैं तो आपके पाँच सही क्वेश्चन माइनस हो जाएंगे। तो इसमें से संभावना है कि कुछ हद तक आपके सही होंगे। तो आपको टोटल जो क्वेश्चन है वो कम से कम पिचहत्तर से अस्सी अटेंड करने ही पड़ेंगे, इसके बिना काम नहीं चलेगा। और बाकी जो सब कुछ डिपेंड है वो पेपर पर डिपेंड है कि पेपर कैसा आता है, उस पर बहुत कुछ डिपेंड है। अगर पेपर हार्ड आता है तो हो सकता है साठ से सत्तर ही हो, लेकिन नॉर्मल पेपर है जैसा कि पिछले सालों में आता आया है, तो आपको पिछहत्तर से अस्सी क्वेश्चन जो है वो अटेंड करने ही पड़ेंगे, क्योंकि Gk के पेपर में फिफ्टी परसेंट नंबर तो आपको लाने ही हैं। इसमें से कई माइनस होंगे आपके, पंद्रह बीस माइनस भी हो जाएंगे, तो ले दे करके आपसे कम से कम पचास परसेंट marks तो आपके इसमें आने ही चाहिए, कम से कम बताए हैं मैंने आपको। तो इसके बाद में हम बात करते हैं कि आपको वहाँ क्या नहीं करना है। पहली बात कि जब सेंटर पर आप एंट्री करेंगे तो उससे पहले बाहर कोई भी खड़े हो, आपके मित्र हो चाहे कोई भी कुछ भी पढ़ रहे हो, आप उनके साथ डिस्कशन नहीं करेंगे। अगर आप डिस्कशन करते हैं तो आपके दिमाग में उस वक्त वैसे भी टेंशन हो रही होगी, एक साथ इतना मैटर आने की कोशिश करेगा कि आपके दिमाग की बैटरी बिल्कुल डाउन हो जाएगी। ऐसी गलती नहीं करनी है, स्वस्थ दिमाग से, शांत दिमाग से बैठना है। दूसरा, सारे गोले एक साथ काले करने की गलती ना करें। जैसे मान लीजिए आपने सारे क्वेश्चन अटेंड कर लिए, सोल्व उसमें मार्क लगा लिया और अब लास्ट में आपने गोले एक साथ बढ़ना शुरू कर दिए। इसकी वजह से अगर एक भी लाइन ऊपर नीचे हुई तो सारे किए किराए पे पानी फिर जाएगा। सारे गोले एक साथ काले नहीं करने हैं। जैसे पैंतीस चालीस बिल्कुल सही हो गए, आप कन्फर्म है तो पहले उनको काला कर दीजिए, फिर जिसमें कन्फर्म हो रहे हैं फिर उसको काला कीजिए। इस तरह से आपको धीरे धीरे पंद्रह दस पंद्रह दस पंद्रह इस तरह से करते हुए आपको गोले काले करने हैं। फिर नेक्स्ट, कोई भी एक दो क्वेश्चन जैसे मान लीजिए आपको कोई उलझा रहा है तो उसमें उलझ करके बैठना नहीं है आपको। कई बार स्टूडेंट एक एक क्वेश्चन के लिए पाँच पाँच मिनट खर्च कर देते हैं, इस तरह की गलती नहीं करनी है। उलझ रहे हैं उसको एक बार ड्रॉप कर दीजिए आप। लास्ट में अगर समय मिलता है तो फिर उसमें अपना दिमाग लगाइए। और सबसे बड़ा, अगर आपका पड़ोसी सारे गोले भर रहा है लगातार, बस गर्दन ही नहीं हिला रहा है, सिर्फ गोले काले करने में लगा है, तो उसको देख करके।